कि में आपको यह बताऊंगा कि मोगल अमपायर का डिकलाइन क्यों हुआ उसके क्या काउजिस से और इसमें मैं पॉइंट्स वाइस आपको बताता रहूंगा और मैंने अपने पिछले वीडियो में जिस तरह से में इस राइटिंग में आपको बदाया था कि आप किसी भी ची सोंटाइं करते हैं अब दिखें यह मैप करते हैं मेंसे में टीन सेंचुरी मतलब 1750 के असपस थिके यह सबसे उपर आप देख रहे हो पानीपत है डेली है आग रहे हैं जहां पर मुगल्स थे और और वहीं पे आकमे आप देख रहो जाट है रख आवर अवद है ठीक है तो इस तरह से आप देख रहो नीचे आप देख रहो बंगाल की नाएवं पहाड हुगार?" बंगाल हो गया ओधर हो गया औरिजा ho में औरण्गभाय हो गया औरिजा देश नाए होут अ ठीक है धीरे धीरे भारी बारी से बंगाल में बिहार और उडिशा को भी मिला लिया गया था जब आरंग जेब के मतलब डेथ के बाद से तो ये बंगाल बिहार उडिशा और ये साथ में ये बंगलादेश कंबाइन रहता था बंगाल में ठीक है जब भी बंगाल बोला गया जब आंग्रेजों ने जब 57 में प्लाशी का बैटल में जब जीता ना जब उनको बंगाल मिला तो बंगाल मतलब उनको बंगाल, बिहर, उडिशा और बंगलादेश यह सब मिले अब देखें नीचे आप देख रहे हैं कि यह जो confederacy थी पहले तो फैमिली की तरह रहते थे और इनको इतनी आटोनों मी नहीं थी तो यह माराथा ही समझो आप शार्टिंग में यह माराथा थे तीक है और राजस्थान साइड में आप देख रहा हो कि इस तरह से राजपूत हैं तो राजपुताना अलग हुआ करते थे वहां पर और आप देखे रहे हो कि ये पुने में जो मानाटा हुआ करते थे वह पेश्वा बोले जाते थे ठीक है और पेश्वा और ये बागी कि उनके फैमिलीज अलग होती थी गायकवार सिंदेग खुलकर बोसले में पेश्वा इस तरह से एक बार यूप्यस्सी में ये भी पुन क और ये सारे आप देख रहे हो कि कौन-कौन लोग रहे थे उससमें तो आपने देखा आप स्टार्ट करते हैं हम देखो कि की टाइम से चलते हैं देखे 1724-25 के आज पस क्या हुआ जब औरंग जेब जब मारा था 1707 में उसके बाद कि जो उसके सक्सेसर आये तो वह क्या कर पहले के लिवायं क्या हुआ है कि उसमें जो निजाम था वो लॉयल था मॉबल था एक नॉबल था वहां पर नॉंबल के बारे का होते ह máximo नीचे मतलब साउथ में अब साउथ में जाके इसने क्या किया कि इसने एक फाउंडेशन करी आसफ जाही डाइनेस्टी की और ये एक हैदराबाद जगे बसाया ठीक है है हैदराबाद का शाषक बनाई है अब 1724 25 में निजाम हो गए उसके बाद फिर आप देखोगे कि 1749 में नादिर शाह ने अटैक किया था ठीक है और उसके बाद आप देखोगे 1746 में अली वर्दी खान जो बंगाल में जो नवाब होगा अगरता था तो अली वर्दी खान ने मुगलों को ट्रिब्यूट देना जो पैसे भिजवाते थे मुगलों को वो देना बंद कर दिया था ठीक है 1746 में उसके बाद आप देखोगे 1755 में आप देख रहे हो हैदर अली मॉडरनाइस ट्रूप्स विद हेल्प और फ्रेंच फ्रेंच लोगों की मदद से हैदर अली ने ट्रूप्स को मॉडरनाइस कर कर दिया ठीक है पच्पन के बाद आप आते हो 57 में 1757 में 85 के बैटल हुआ जैसे कि आप जानते हो ठीक है उसके बाद आप देखोगे 1757 के बाद 1761 में आहमद साह अब्दली जो अफगानी था इसने मदला अटैक किया और मलाठा को हरा दिया पानीपत के थाट बैटल में ठ इसके बाद 1764 में सुजाउद दौला एक डिफेंसिव एलाइंस के तहत ये बटिसर के साथ ये एड हो गया ठीक है कोन है सुजाउद दौला बक्सर का बैटल हुआ था बैटल अब बक्सर तो बंगाल का जो नवाब था वो ता सिराजु दौला ठीक है और अवद का था उस समय का तो वह आगे की चीज़ें देखोगे आप यह मैंने आपको बताया कि उस समय क्या क्या सिच्वेशन थी कहां कौन था ठीक है यह मैब के थूर आप समझ सकते हो अब साट करते हैं अब देखें एक और चीज इसमें मैंने कंफेडरेसी का जिक्र किया था तो माराथा बहुत वीक हो गए थे उसके बाद दस साल बाद इनका री सरेक्शन हुआ एक तरह से माधर राव पेश्वा के आये सामने ठीक हैं तो उनकी पावर्स बढ़ने लगी तो उन्होंने क्या कि उन्होंने तबड़ा उनको लगा कि वो नहीं कंट्रोल कर सकते हैं तो उ आप सी जादा सामने में उससे पहले इतने पिक्चर में नहीं आते थे थे पहले भी लेकिन फैमिली यह तरह थे सब्सक्राइब नहीं थी बाद में इनको सेमी ऑटोनोमे मिल गई ठीक हैं और उसके बाद 1764 के बाद आप देखो गए सबसे लास्ट में 1768 क्या हुआ तो यह ट्रीटी क्या कर लिए आप जानते हो ट्रीटी कैसी होती थी अट्रीटी का मतलब था बैटिशर के लिए तो आप आगे समझी सकते हो एक तरह से एलाइंस कर लिया है जो आखेंगे बैटीसर वो करेंगे ठीक है 1768 में उन्हें ड्रीटी कर लिए यह जो मुगल सेंटर्ल स्ट्रक्चर बिगें टो क्रंबल इन 18 सेंचरी विद डेथ ओर ऑरंग जेप इन 1707 ठीक है 177 में और जेप की डेथ के बाद से ही मुगल का जो सेंटर इस्टर्चर था ना वह क्रंबल करने लगा था ठीक है अब क्यों क्रंबल करने लगा था इसको आप किटेगराइज कर सकते हो जैसा कि मैंने पहले भी स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि आप शोशल, एकोनॉमिक, पॉलेटिकल यह कुछ क्लासेस हैं इसमें आप अपने हिसाब से कर सकते हो ठीक है लिवाइट कौन कौन से कौजेसे हैं तो आप स्टार्ट करते हैं छिएक हैं इन्सपाइट और रिएटरी और कल्चिरल अचीवमेंट अनेबल तो क्रियेट इनी नेशनल फीलिंग और कॉर्पेरेट इस्प्रेट अमंग एट्स हेट्रोजीनियस पोपलिशन अब देखिए पोपलिशन तो उस समय के हेट्रोजीनि के लिए सके हैं आपने आपने कास्ट के लोगों के लिए उनके अंदर नेशनल फीलिग नहीं थी ओ घंए इन स्पाय उ मिलेट्रीं दॉटल क्ल्चियुमेंट दुटल में अचीवमेंट किया लिकानार रही क्या आपने देखा और उसके वाद देखोगी कि एक गैम अलामिग में मुगल एंपरर स्टेजर वन एन रिंधव कोई तिक है अब देखो कि आपकी जब यह औरंगंजे के बात सक्सेसर आये तो इनके बीच में जब यह चेंज होते थे दूसरा सक्सेसर तो यह बहुत सारी रिवोट होते थे तो लोगों के वीकनेस पता चल रही थी इनका सक्सेशर के वीच का वारी इतना ज्यादा चलता था आप इसमें कौन का दीबे बैटेगा इसका वैजसे भी जो मोगल आपार है यह वीक हो रहा था तो आपने पहले पॉइंट हम यह पॉइंट से आपनोट कर सकते हो पहला आप प्रीडिफाइन तो इनका कभी चला नहींगी कौन बनेगा वैसे प्रीडिफाइन क्या आप सोचो बड़ा बेटा बनाते थे लेकिन यह आप जानते हो क्या हुआ कैसे फाइट होती रही मुगलों में इसलिए तो आप यह पहला पॉइंट देखो नेशनल फीलिंगा हो गय के बाद में तो उस समय आप देखोंगे सर्वाइवल ऑफ दा वीकेस्ट की पॉलसी फॉलो करी है उनों रहे मतला आपने तो सुना होगा सर्वाइवल ऑफ दा फिटेस्ट जो फिट हो रहा है उसको सर्वाइव करेगा वो लेकिन यहां क्या था यहां जो सबसे कमजोर होता वो सर्वाइवल होता था क्योंकि उसको जो बैठाने वाले थे ना जो लोग गदी बेठाते थे नॉबल्स लोग वो गदी बैठाने से पहले देखते थे कि वह वीक है कट पुदली की तरह पपेट की तरह काम करेगा तब तो हम रखेंगे उसको और अगर जला से जबान च करते थे यह जो नए सक्सेशर आते थे तो आप में देखा नेशनल फिलिंग हो गई सक्सेशर का जो वार होता था यह खिलोने की तरह काम करते है सक्सेशर और उसके बाद क्या हुआ पावर हंगरी सुब्यदार सब बंगाल अवद और देकन बिहाइवड सेमी सक्सेशर का वार अगर दिल्ली में चड़ा हुआ है तो यह मौका पाते हुए है इन्हों ने इंडिपेंडेंट अबने आपको गोसित करना चालो किया नहीं दिया रेविन्यू ठीक है इस तरह से और उसके बाद देखो इन्हों ने क्या क्या यूरोपियन कंपनी से दोस्त अब आपने देखा होगा कि अटैक भी हुआ था 1739 में तो यह इसकी वज़े से भी बहुत वीक हुआ मुगल एम्पायर और लोगों को पता भी चल गया कि पोल खुल गई है एक नादे साह ऐसा कर सकता है तो आप सोचो महराथा को भी पता चल गया कि यह क्या है क्या है क्या सब्सक्राइब कर दो कंट्री में डिफिकल्ट इस्टेबल सेंट्रलाइज अड्मिस्टेशन ओवर और आल बाट्स अव कंट्री अब देखें आप देखोगे कि और रंग जेव ने कोशिश तो बहुत करी इतना बड़ा वंपायर बनाया और सोचा कि उसको अद्मिस्ट्र सब्सक्राइब करते हैं वह इतने ज्यादा बढ़ गए उनको जो जागीर्दार जो जागीर्य मिलती थी उसमें वेटिंग पीरियड लगना कि वेट होता था तो यह आप देख रहे हो कि मैं मिस्ट मैनेजमेंट हो गया एक तरह का चिक हैं तो मिस्ट मैनेजमेंट और मिस् सबसे बढ़ी गलती क्या थी कि आपको यह समझना चाहिए कि अगर सामने वाले के पास भी स्ट्रॉंग आर्मी है तो आप उसको फ्रेंड्शिप कर लो ठीक हैं उनको थोड़ा सा सेमी ऑटोनोमस की तरह उनको रहना है तो ठीक है रहने दो ट्रीटी की तरह करके ऐसे मतलब सही से रहना चाहिए लेकिन अब यहां क्या क्या और अंग जेम ने हमेशा दबाने की गोसिस की कि तुम मेरे सबडेनेट की तरह रहो यह उसकी गलती रही ठीक है डेनिंग रिसोसे मुगल एंपायर और ट्रेड और इंडस्टी आप तो माराथा से बार बार भीड़ोगे त दोनों टक्कर में सारे रिसोसेश खाली हो गए मुगल एंपायर के ठीक है डेन हो रहे थे काम हो रहे थे और ट्रेड और इंडस्टी में भी बला इफेक्ट पड़ता था कि जना टेकन में कुछ हो रहा है माराटों ने अटाक कर दिया महां पर मुगल कुछ कर रहा है राजपूत स्टेट के साथ कि उसकी वजह से भी उनकी लॉयलिटी जो है ना वह उनकी लॉयलिटी कम होने लगी मुगलों के लिए ठीक है और उसके बाद आगे चलके जो सक्सेसर आये उन्होंने कोशिस करी रिष्तेदारी सुदाने की लेकिन और जेब ने अपने टाइम खराब कर रखे थी राजपूतियसाथ पॉलिसी जोगा रखे थी इसने मंदिर तोड़वाना आज तरह के हिंदू रिलीजन से इस तरह से नफरत करना तो इस वजह से राजपूत लोग थे उनको भी लगता था कि यह गलत हो रही है और अग्जेब की पॉलिसी गलत है ठीक कुछ अप्राइजिंग्स भी होई जैसे सत्नामी हो गए जाट हो गए सिख हो गए तो यह लोग क्या कर रहते ना यह मतलब मुगल रेवन्यू ऑफिसियल्स जो होते थे जो रेवन्यू कलेक्ट करने वाले यह बहुत दबा के रखते थे पीजेंटरी को और बहुत मैंने बताया था कि इन्होंने यह डिसाइट कर रहा था कि आप कितना रिवन्यू करेट करना है ठीक है अकबर के टाइम में चोडर मर के अलब से लेकिन क्या होता था कि यह कोई लोग नहीं मानते थे और अपने इजाब से वसूल रहे हो तो पीजेंटरी के भी रिवोल्ट इन्दू मुसलिम अपर क्लास के बीच में बहुत ग्याप कर गया और अग्जे अब आद में उसकेसर आए उन्होंने ऐसा नहीं किया और उन्होंने सुधारने क्यों कोसिस करी कि इस तरह की गल्तियां ना हो ठीक है अब आप देखो श्म सक्सेसर्स वर वीक विल्ड एंड अब जो सक्सेसर आते थे उनमें वह रहती थी वह क्या होते थे वीक विल्ड विल पावर थी उनकी और लक्जिरी बहुत पसंद थी उनकी ठीक है और जो चरेक्टर ओफ नॉबिलिटी जो थी नॉबल जो बैग्बोन हुआ करते थे थे ना जो नॉबल मुगल में वह आप स बहुत ज्यादा खर्चा करते थे इस लविंग फॉंड और एक्सेसिव लग्जरी लग्जरी बहुत पसंद थी उनको सरॉंडेर बाइफ फैमिली एंड कमफट इवन विन फाइटिंग अब तुम फाइट करने जाने हो तब भी तुमको फैमिली ले जानी है और कमफट धान है तो यह चीज़ थी पूर्ली एजुकेटेड होते थे तो अब क्या होता था कि जो बाग में जो नॉबल पहले तो अगबर के टाइम पर आपने देखा टैलेंट के वैसे पर नॉबल बनते थे मंसरदार बनते थे लेकिन इन्होंने किया कि इन्होंने इसको बनाने के कि जो पापेट बिठा रखा है तो यह इन्होंने क्या किया नॉबल्स ने को मतलब मौनपलाइज कर लिए अपने अफिसे के हम ही अब देखेंगे और हमारे बाद कोई नई एंट्री निक उसने देते थे कि नया कोई रिक्रूट्मेंट हो रहा है फ्रेश रिक्रूट्में कुछ जिनके मंसर्वदारी ज्यादा हो थे उनको नॉबल बोलते थे आप ऐसा समझो मैंने यह बताया हुआ है अपने मीडिवल के जो एक शोचल एकोनोमिक कंडिशन वाले वीडियो में आपने देखा और प्रमोटिंग दियर ओन इंट्रेस्ट इवन इफ टैलेंटेर कई की बार क्या होता था कि सारे नॉबल तो नहीं खराब थे कुछ कुछ टैलेंटेर होते थे जिनमें स्किल्स होती थी लेकिन वह लोयल्टी नहीं थी उनके अंदर वह अपने लिए सूच से थे अपना परसनल इंट्रेस्ट देखते थे वह इसलिए उनके अंदर यूनिटी नहीं थी लोयल्टी नहीं थी इतनी कि मुगलों के लिए लॉयल रहे हैं अब कॉज ऑफ ग्रोइंग सेल्फिशनेस और क्लीकनेस और नॉबल जो थे आप देखोगे नहीं कमी तो बता दी कि नॉबल जो थे यह यह थे कमिया थी उनमें लेगिन यह कमिया क्यों थी इतने ल नॉबल सेंगरी डियर स्मेटिश्चर पड़स इन जो बढ़ता चारा है और नॉबल संख्या थी जाए जद्याद से कर रहे हैं जाद जाद नॉबल रिष्थेदारों को सामेल कर लो ठीक है नॉबल बढ़ रहे हैं not sufficient number of offices and jages for all nobles नॉबल तो नोबल जो थे उनके बस जितने नॉबल होते थे उनके लिए sufficient number of offices or jages नहीं बची थी to balance their own budget they tended to एप्रोप्रियेट खल सा लैंड प्रक है कि अपकुल को आप समझो जैसे सेंटर गश्ट टैक्स का पैसा जो पैसा टैक्सित ऊता है तो कालिशा लेंड का जो था उस 파सा होता था उससे भी एप्रोप्रियेट कर लेते थे तो इंटेंजgreg Фानेंसियल क्राइशिसusive और शेंसेल करते रहे 있으 dher expenditure by not maintaining their full quota of troops अभी इन को लगता था कि expenditure हमारे आयासी ना कम हो तो इन्होंने क्या किया है troops अपने कम कर दी है और उनकी salary तो ले रहे थे लेकिन उनको troops नहीं रख रहे थे उतने उस तो उसे army weak हो रही थी ठीक है अब देखिए burden of land revenue went on increasing from aqbar's time aqbar के time सही land revenue का जो burden था वो बढ़ता जाता है देखिए जब भी कोई आप देखोगे ना कि जब भी किसी empire में किसी period में war जादा होंगे लडाई जादा होंगी तो उसमें खर्चा जादा लगता है तो tax collection भी बढ़ा देते हैं तो आप देखो कि aqbar के टाइम के बाद से यह लगातार यह लैंडव नहीं वड़ता रहा constant transfer of nobles from their jagir अब जो nobles होदे से उनको जागी से transfer किया जाता था तो so they try to extend act as much from a jagir as possible in their short tenure as jagir often in violation of official regulation तो उनको लगता था कि हम ज्यादा कुछ time के लिए यहां पर हैं तो पूरा loot लें ज्यादा ज्यादा वसूल लें ठीक है क्योंकि मुनको पता था कि हम ज्यादा वसूलेंगे तो जो consequences होंगे जो हमारे बात में आएगा वो देखेगा हम तो loot के चले जाए कंसे कम ठीक है after the death of aurang jayb the practice of izara or farming the land revenue to the highest bidder who was permitted to raise what he could from the to the highest bidder जो सबसे ज्यादा निलामी में बोली लगाता था उसको देते थे और पीजेंट्री बिकेंट्री बिकें मोर कॉमन जागीर और जो सक्सेसर आयना उन्होंने क्या किया कि एक तरह से इजारा नाम की एक चीज़ उन्होंने लागू करी और जिसमें क्या था farming the land revenue वो क्य जो सबसे जादा निलामी में बोली लगाता था उसको देते थे और who was permitted to raise what he could new no bound इसकी वज़े से ना एक यह नया class generate हुआ कौन सा revenue farmers का वह एक फार्मर तो होते हैं जो cultivator होते हैं एक फार्मर यह revenue farmer revenue farming करेंगे revenue farming के लिए निला में होने लगी ठीक है इतना खून चूस के जब रेवन्यू फार्मर से पैसे वसुलबा होगे तो यह अपना land छोड़के जाने लगे अप्राइजिंग स्विंग जैसे सत्नामी की जाट की सिक्स की मैंनी रियून पीजेंट बिकेम लॉबर्स ऑफें अंडर दा लीडर्शिप ऑफ जमीदार ठीक हैं तस अंडर्माइनिंग लॉएंड ओडर कुछ ऐसे थे जो पीजेंट थे जो जमीदारों के लीडर्शिप में वह लॉबर बन गए ठीक है लूट पार्ट प्लेंडरिंग करने रहे और इस तरह लॉएंड ओडर को उन्होंने खराब किया ठीक है अगरी कल्चर से सर्प्लस नहीं बन वा था क्योंकि कॉंस्टेंट वार्फेर लगातार लडाई हो रही है सक्सेसे के लिए वावर हो रहा है और भी अटैक हो रहे हैं ठीक है लूट के ले जा रहे है लोग लग्जेरी अलग लग्जोरियस लाइब जीरो रूलिंग क्लास की नीर्स इतनी बढ़ गई थी तो इस वज़े से अगरी कल्चर सर्प्रस नहीं रहा इंडियन इंड़स्ट्रीज वोस्कॉइट एडवांस बाइडवांस करके गया था वो बट अनलाइक इन सब्सक्राइब से चलते रहें और कोई इस तरह का नहीं किया कि साइंस में भी ध्यान देना चाहिए हमें दूसरी जगह भी देखना चाहिए और रूट्स भी देखने चाहिए ठीक है इंफेसिस ऑन लैंड आज सोर्स ऑफ वेल्द और गवर्मेंट रेवन्यू लेट टू खर्रणी उनको लगें और कि अधीय सबवसु कोई कि असर कि आस्यों सब्सक्राइब निश्युच्ण न Acho लेकि यह सब पहले ही बताए विका ड़ेहन की टिउस्टियों हमारा सब एक सुल आश्युच्ण लेंगी त्यूच्य तैक है अपने नेशन के लिए लड़ने की कोई फिलिंग नहीं थी लोगों में इस्टेट पिपल वर लॉयल तो पर सब्सक्राइब कास्ट में बड़ी उनिटी दिखाया इन्होंने जो नेशनल फिलिंग वाला पॉइंट हो गया सक्षेसर वाला पॉइंट हो गया आपने एकॉनमी क इकॉनमी की बते बताएं कि एकॉनमी क्या हुआ और नॉबल्स का बताया है कि नॉबल्स ने किस तरह से चीजे इंपक्त राली तो आप देखोगे कि मैंने इसको पॉलिटिकल शोशल और एकॉनमिक में आप अपने हिसाब से तीन केड़गरी में डिवाइस कर सकते हो जो प तरह से पीजेंट के रिवोट हो रहे हैं किस तरह की कंडिशन खराब होरी लोगों की और एकॉनमिक तो ज्यादे तरह तरह है कि कि टेक्नोलिजी में ध्यान नहीं दे रहे हैं तो एकॉनमी कैसे बूस्ट होगी ठीक है नेशनलिजम की महावना जो थी यह सूशल कॉस में आ लड़िंगे लोग देखो इवन दोस हो रिबल अंपायर और फॉर एक्जामपल दिखेंगे जैसे मराथा होगे जाट होगे राजपूत होगे यह यह भी जब भी रेबल करते थे ना तो इनका भी कभी यह थोट नहीं रहता था यह आपने रिजनल पावर रिजनल लेवल क पावर को पसनल पावर को सुलिएट करने पर लगे रहते थे इन्होंने कभी इस तरह की फेलिंग नहीं रखे कि इंडिया में पूरा इंडिया ही नहीं का है और यूनिटी यूनिफाइए उनिफिकेशन करने की उससे नहीं करी ठीक है और उसके बाद दिखोगे जमीदार तू और अगेंस पिच्वें इननी संट्र्साइन अथरी। इस शॉर्ट्सइन अवीक्नेस अभ जबी जमीदार जो होते थे ठीक है अब जमीदार जो देए उन्होंने रिबल करना स्टार्ट कर दिया जेंटर्ल अथॉरटी के लिए कि उनको टैक्स पहले कि आपने आपको बताया आपने जो सोचल और एकोनॉमिक सिस्टम बताया था तो मैंने बताया था कि जमीदार किसी गाउं में हैं और वहां कर जाते थे जब इस तरह का पीजेंट को टॉर्चर होगा तो और देते नहीं थे थे तो यह तरह की वीक्नस दिखाता था और आप देखोगे और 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 एक्टिव जो थी वो खतम हो रही थी और इग्जेस्टिंग सोर्स ओफ इंकम जो था वो नेरो हो रहा था ठीक है मतलब आप देख रहे हो एक तो पुराना जो बात दादा उनके शोड़के गए और अंजेव के टाइम पे वह और खर्चक हो रहा है सब और गूस देने में इधर उदर और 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 जो एक्जिस्टिंग सोर्स ओफ इंकम जो लैंड है उनका वह अलग का मोरा है उनका इ मैंनी प्रोविंसेस फिल्ट रिमिट रिवेन्यू खालसा लैंड रिट रिट रहा है सेंटर भावर भी हो रही है तो नहीं दे रहा है ठीक है खालसा लैंड रेडिव्स आप्राइट राइट व्लकेट फ्रेंड्ली नॉबस बाइंटिंग जागिस आउट आप दी लैंड खालसा लैंड जो होती थी जिसका पैसा डारेट चंटर गौब्मेंट में जाता था वह भी कम हो रही थी क्यों कम नग्त आपने कई सारे नॉबलस को लोगी ने जागीर देने के लिए अपने हिस्टेसे से जमी देदी तो कहा सले एंड होगा कम होगी तो इसे रखेगा कोंई तो इनकम कम हुई तो आफेक्टिंग मिलिटरी स्टेंद भी कम हुई यह एड्मिस्ट्रेटिव आप बता सकते हो जनके अड्मिस्ट्रेशन में किस तरह से अब इस तरह से आउसके बाद आटेक हुआ 1749 में नाधिर शाह का अब क्या हुआ जो अंपायर था ना अंपायर ने अज एकिंग्डम और डेली नॉमिनल थ्रोन और डेली तिक आप क्या हुआ जो अंपायर बचा मुगलों का वो ऐसा रह गया कि पूरे इंडिया से सब खतम ह सब्सक्राइब और बस पॉपट की तरह काम करता रहता था ठीक है जैसा उसको बोले जाता था उसके वजीर वजीर सब जो और लोग होते थे तो उनके हिसाब से उस चलता रहता था और या इंडियान्स पावर रोज तो क्लें दाहिटेस ऑट ग्रेट मुगर्स फॉर देव उस समय में उन में सब में लड़ाई हुई ठीक है अब लड़ाई हुई और हँनोंने कम कमजोर किया मुग्लों को लेकिन उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि कमजोर कर रहे हैं तो हम एक नए नय अभाय करें अपनों और सब को युनाइट कर दें आप देखोगे कि यूनिफ करें पूरे इंडिया को यूनिफिकेशन यूनाइट करें सब रीजनल लेवल पर सोच रहे थे और मतलब उन्होंने टैक्स वसूल रहे हैं तुम रूल करो और हम टैक्स वसूल दे रहेंगे चौथ और सदेश-मुख इस तरह से और हम तुमको प्रटेक्शन दे रहेंगे मतल को प्रटेकल दोनों में नहीं बता सकते हो जब इस तरह की बाते होंगी कोई नहीं करनेगा शोचल कॉज में बता सकते हो ठीकिन की नहीं पर सामने आ रहे थे वो और अलग से इन्होंने पूरा चांस ही खतम कर दिया होप खतम कर दी कि दुबारा से रिवाइबल होगा इसका ठीक है इनका जो एकोनोमिक सिस्टम था वो स्टेबलिश था इनको पता था हमें कैसे कमाना है किस तरह से हमें सस्टे में ले जाए इंपोर्ट एक्सपोर्ट यह knowledge थी इनको ट्रेड की ठीक है एडवांस साइंस और टेक्नालोजी अब देखोंगे शाह आलम जो था वह आलमगीर दृती कहां बेटा था और आप देखोंगे कि 1769 में गद्धी में बैठा था ठीक है और आप देखोंगे इसका नाम था प्रिंस अली गोहर स्टाइग है और बाद में बैठा तो शाह आलम जिती के गद्धी की नाम से गद्धी बैठा बट वह नौट एंटर लेकिन उसमें भी खतरा था इस रोहिला अफगान फूड़ेटरी जो अपर दूआप टिक है अपर दूआब एरिया में जो रोहिला अफगान सामन तुगा करते थे और रोहिला खंड में जो सामन थे वह बहुत खतरनाक थे उन्चे डरता रहता था था अफगान का जो एंपरर था नामस अब्दली उससे इनकी मतलब दोस्ती रहती थी तो इस वजह से यह इसको फिर रहता था कि कहीं अफगान लोग जो हम पर अटैक ना करते हैं हमको बगाना थे हां से ठीक है तो यह आवद वेर ही रिमेंड इन एक्जाइल यह जो था ना यह आवद में एक्जाइल वनवास की तरह काट रहा था आवद में था यह वस रूल्ड बाई इस फ्योड़ेटरी नवाब सूजा नवाब ज नवाब जो था सुजाओ दोला यह शीया था यह वस अलसो पावफुल प्राक्टिकल एंड वस लोगों से मतलब जुड़ा हुआ था यह प्राक्टिकल था पावफुल था और यह इस इंडिया कंपनी देन डी नॉमिनेट डॉमिनेटर था इस्ट आफ्टर बैटल और प्ल कि गद्धी में बैठने के बाद इसने डिमांड किया कि मैं तो मुगल एंपरर हूं तो मुझे दीवानी चाहिए मतलब जो पैसा रेवन्यू आता है बंगाल का वो रेवन्यू चाहिए अब बंगाल से तुम रेवन्यू मांगो गया और जब कि 1757 में प्लासी के बैटल में सब पहले ही सेटल हो चुका है तो फिर इस इंडिया कंपनी के लिए डायरेट टक्कर में आ गई है अब यह इस इंडिया कंपनी से तककर लेनी पड़े कि इनको पहले ठीक है बंगाल की नवाब से राजु दॉला ने तो ले ली टकर अब इनको लेनी पड़ेगी इस आलम क जो इनके पिताजी थे उनको जिसने मारा था वो था इमादुल मुल्क कुन था चीफ मिनिष्टर यह वजीर अइस तरह से आप समझो कि उनके हायर पोस्ट में को आगए था उसने क्या कर दिया इसके बाग को मार दिया मतलब यह जो तुमारे शाह आलम को गर दिया कबजे म करने के बाद यह कैसे करके शालम भाग के कैसे निकल के वह पहुंचा था आवद में तो इस तरह से भाग के क्या था अपनी जान बशाते हुए और फिर उसने 1769 में खुद को एंपरर कर दिया ठीक है कि मैं एंपरर हूं नया ठीक है और एंड माराटा जहल डेली उस समय क्या कि जब यह हुआ जब मारा था तो माराथा ने डेली पर अपनाल रखता कि मारा था तो और इसके साथ क्या है जो इनॉर्मस माराथा है वो नौर्थ में बढ़ गए थे और बहुत सारे जीत जीत भी रहते हो ठीक है अब आप दिखोगे कि डिस्पाइट क्रिपलिंग फिक् महाद्जी सिंदे आउस्टेड रोहिलास फ्रॉम डेली इन 1772 अब देखो कि आप कि 1772 में जो महाद्जी सिंदे थे इन्हों ने वहां से दिली के से जो गदी से रोहिलास लोगों को भगाया और उसको उनको भगाने के बाद इन्हों ने वापस से यह जो शाह आलम दिती है इनको वापस से गदी में मिठाया था यह वोड बिस्टो इंपेरियल पाउर फेवर इफी वोड़ इसकोट इन से फ्ली तो डेली ठीक है जागीश और इस्ट्रिबूट्स वोड़ाब बी अवोड़े टू मराटा लीडर्स दस आफ्टर थर्टीन इयर्स ऑफ एक्जाईल आलम दिती है रिटर्न टू डेली अब तीरा साल के एक्जाईल के बाद आप देखो कि कि यह किस तरह से यहां पे आते हैं मराटन वापस से इनको दिल्ली की गद्धी नसीब होती है ठीक है अब आप देखरो तीरा साल कैसे मैंने जोड़ दिया 1769 से जोड़ो आप 1769 में य दिल्ली आना नसीब नहीं हो रहा था इनको ठीक है तो बाद में जो दिल्ली आये हैं तो दिल्ली कैसे आये हैं यह जो माराठा थे महाद जी सिंदे उनकी मज़द से दिल्ली आने के मुका मिला है सालम आये लेकिन यह माराठा के प्रोड़क्शन में आये माराठा लोगों क के प्रोटेक्शन में तो यह नॉट दा फिर भी मैसका यह मतलब हो गया एक तरह से कि उनका खुद की डेस्टेनी के मास्टर नहीं थे ठीक है लेकिन कम से कम यह हुआ कि यह वापस आ गया तो यह तो शाह अलम की इस्टी थी अब देखें लेफ्ट साइड में शाह अलम दूत इस इंडिया कंपनी के पैंशनर की तरह इन्होंने काम करते रहे हैं मतलब पैंशन मिलती रहती थी अलाबाद में रुके रहे बहुत टाइम यह तब बिटे शेल्टर 1772 रिटर्ण टो डेली अंडर प्रोटेक्शन आर्माराथा उसके बाद मतलब यह अलाबाद में रुकन है ठीक है तो यह आपने देखा किस तरह से यह सारी चीजें होई कि शालम वापस जा पाए है तो इस तरह से आप अपना यह कंप्लूड करोगे डिक्लाइन में तो आप बता होगे कि सबसे लास्ट में जो कौन था दिल्ली में कौन बैठा और उसके बाद बैठने के बाद किस तरह से पपिट बन के रहे गया था दिल्ली का रूलर कौन था ठीक है शालम शालम देती है उसके बाद आप देखोगे कि बिटिस अक्यूबाइड डेली इन 1803 अब बिटिशन दे थे उन्होंने 1803 में डेली पर कभजा कर लिया और उसके बाद फिर 1857 तक और इस इंडि कि बादूर सार्ज अफर को बठा रखा था लेकिन वह ऐसा ही थे प्रपेट की तरह वह भी और आखनी में 1857 की आंती में उनको फिर बाद में लंगून भेत दिया था ठीक है रंगून मेंने के बाद फिर रदेख तो मुगलों का जो पीरियड है नाम जो है वो नाम ही नही दिया था कि आपको अपसे कोई मुगल एंपरर नहीं रहेगा अंग्रेजों ने बोल दिया था यह अठार सतावन के बाद से ठीक है कि जो मैंने कॉस बताया है उसमें यह कॉस इस तरह के भी है कि ट्रेंगलर स्ट्रगल इन नॉर्थ इंस सदन इंडिया जो कॉस होगा तो अब देखो नॉर्थ में भी जल रहा था और साउथ में भी जल रहा था जो बेनेफिट इसमें बटेशन ने उठाया है कैसे विगर क्या देखो सब वीक हो रहे हैं आपस में लड़े माले जा रहे हैं और नॉर्थ में आप देखो कि अफगान को ना में साब दली जैसे आपस में भीड़ते रहते थे अब एहमद साहब दली माराटा तब तक तो जैली उत्रा नहीं उपर नौर्थ के साइट पढ़े ठीक है वह आटेक करते थे कभी कबार लेकिन आपस रहे आते थे लेकिन हुआ कि आहमद शाह नादिर शाह का अटेक हुआ था 1749 में ठीक है उ अगलों पर जैसे नादिर शाह सब्सक्राइब देखते हों कि 1761 में अमर्शा अबदली बढ़ा था अफगान था तो और उससे पहले यह अब दली बीच में भी आया जैसे अमर्शा अबदली इंडिया सेम टाइंस फ्रॉम 1749 से 1767 सब्सक्राइब तक वह साथ पार आया उन मतलब जो मराठा से हैं उन से लड़ाई हुए थी तो 1761 में पानीपत का थर्ड वैटल हुआ था ठीक है यह आपने देखा कि मराठा जो है मराठा में रीच बढ़ा रहे थे जब उनको लगा मराठा को कि 1749 में नादिर शाह वह आर गया तो आप उन्हों रीच तो फिर उस समय अमसाब दिली और मतलब बुलाया गया दिली में था उसने बुलाया अफगान को कि यहां पर आके इन लोगों को मतलब ठीक करो तो फिर अपने पानीपत थर्ड मोवी आप देखनी चाहिए आपको उसमें पूरा क्लियर होगा आपको ठीक है तो किस तरह सी लड़ाई हुई पानीपत का थर्ड बैटल हुआ तो यह भी आप उस पॉइंट में दिखा सकते होगी कॉस आप जो डेकलाइन अप मोगल अए रहा था वो इस वज़े से हुआ ठीक है अब देखें कि नादिर्शाह जो अनने अटैक किया था तो मौमसा रंगिला था जो फ अठास अंपायर अफगान स्लेट भाई अब दिलीन 1761 सेट में उसने बहुत कोशिश करी मोग जो शाह अलम था 1769 से 1886 तक रहा उसने बहुत कोशिश करी कि वह मतलब मुगल डेकलाइन को ना होने दे ठीक है लेकिन वह नहीं कर भाया आखिरकार उसको प्रोटेक्शन लेना पड़ा है मशाव देली खां फुरबाद में पानीपत का थाट बैटल हुआ ठीक है यह अब देखो कि यह नौर्थ का मैंने बता दिया है अब साउथ में क्या था साउथ में आप देखोगे की दो तरह के फाइट चल रही थी ट्रापाटर इस्ट गल चल रहा था एक तो मा पुर्टकाली क्योंकि डच ने इलिमनेट कर दिया था पुर्टकाली इसको इंडिया से और इंडोनेशिया से दोनों से लेकिन हुआ कि यह बाद में फिर यह फोकस नहीं कर पा रहे थे इतना ज्यादा हो रहा था फाइट हो रहे थे इंग्लेश फ्रेंच और यह सब के चक अब डच को परिशान कर रहे थे तो डच इसलिए छोड़के गए थे यहां से ठीक है अब इंग्लिश और फ्रेंच आपस में बेड़ेंगे तो इंग्लिश और फ्रेंच जब बेड़े तो थी कानेटिक वास हुए को कानेटिक वार्स का पीडियेट जा देखोगे 1746 से अर इंग्लिश फ्रेंच वार्स पर फटेंगे जो लड़ रहे तो यहां इंग्लिश को में अपस में देखा कि कौन कौन ड़ रहा है अपस में मराठा निजाब मैसूर धीरे धीरे उनको सबको ले गया है मतला सबटनेट करा उन्होंने ठीक है तो आप देखोगे कि स्टार्ट इन्हों ने माराथा लोगों से पंगा नहीं लिया क्योंकि माराथा पीक पे थे पाणिपत का जो फ़र बेटल वह उससे पहले तक माराथा पीक पे थे उनकी पावर बहुत बढ़ गाई थी ठीक है तो उस पावर बढ़ने की वज़े से कोई उसके लड़ना मतला कोई भी दो आप देखो कि उसके बाद फिर आंगलमारथा हुए आंगलमारथा वार निजान से अव्य निजान नहीं कर लोड़ाई नहीं करी हुए उन्हें तो यह अब यह मैप देख रहे हो यह मैप ने मैप यह फरुग स्केर के टाइम का मैप 1717 के टाइम का तो आप तो उसके बाद आते रहे तो आप एडिया लगा सकते हो कि दिखें कौन कौन कहा था जब फारुक्सियर था उसमें मुगल सब्णों मेंसूर्ड सब्सक्राइब मासूर नवाबो बंगाल है तो और विसाका पतनम असुली सब्सक्राइब और कारेचा आप Used के नवाब मदरवे के नायक्स कहा है तंजाओर और यह आप देखरों आराकान देखिए अहुम कहा है मनिपूर सिक्क्यम इस तरह से आप देखा रहे हैं और में साउथ साइब पोर्शन में फोकस करते हैं तो आप देखोगे कि यह पेशवा की टरिटरी दिख रही है आपको म सब्सक्राइब के दूसरा हुआ ठीक है अंगल मैसूर यह है दर अली और टीपु सुल्तान जो है मैसूर सही थे तो इन से मंदब इनकी लड़ाए हुई ठीक है तो इनको नहोंने पहले नौर्थ में पूरा कब्ज़ा किया फिर नौर्थ में करने के बाद फिर मारा अमारा नौर्थ इस्ट पंजाब और शिंद नौर्थ वेस्ट पास्ट अंडर डारेक्ट वेटेश रोल और इंग्लिस प्रोटेक्ट रेट अठाड़ा सो बीस तक आप देखोगे कि इस पूरा का पूरा इंडिया मतलब इनके कब्जा में आ चुगा था ठीक है और क्या रह गया इनसे रह गया था पंजाब शिंद और यह असाम रह गया था ट्रीक है बाकि फूर पूरा पकजह कर रख्या था तो विटेंडिया इंपर कप था तो सबसे पहले कैव्या पर गहां जोगे तो सबसे पहले रह्यआ एनवों ने असाम में पर इन्होंने बर्मा मतलब मियमार को इन्होंने मतलब 852 में किया तो आप देखो कि इसका सीक्वेंस क्या है एस पील ठीक है तो एस पील असाम सिंद पंजाब और लोवर्मा ठीक है एस पी तो आप याद रखो जैसे असेशेंट हो ताहिस अप्रिटेंट पुलिस असाम सिंद और पंजाब ठीक है तो इस इंटिया कमनी ने ने पर वो दिखाई देता है ठीक है तो फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू